हलो दोस्तो मेरे नहीं प्रवीन और स्वागत था आपके अपने ही सेटिक चैनल में तो गैस अगर आप अपनी फोन में यूटूब एप यूज़ करते हो तो इस वीडियो को कंटिन्यू एंड तक जरूर देखना फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगा यूटूब की चार ऐसी hidden settings के बारे में जो आपके लिए काफी ज्यादा useful होने वाली है जी हाँ दोस्तो इन सारी settings को use करके आप अपनी phone की data को काफी हद तक बचा सकते हो और phone की battery को भी save कर सकते हो तो काफी important settings होने वाली है तो अगर आपको जानना इन सारी hidden settings के बारे में तो वीडियो को continue end तक जरूर देखिए तो without any further delay let's get started आज जो मैं आपको सबसे पहले settings बताने वाला हूँ इस settings को use करके friend आप अपनी phone की data को काफी हद तक बचा सकते है आप जैसे ही अपने YouTube app में कोई भी video को play करते है तो वो friend full HD में play होता है जैसे कि friend आप देख सकते हैं स्क्रीन में जो video play हो रहा है वो full HD में play हो रहा है तो इससे आपका जो भी data है वो काफी जल्दी खतम हो जाता इसके लिए friend आपको सबसे पहले करना होगा एक setting तो इसके लिए आपको जाना उपर के right corner में आपको दिख रहा होगा उपर में आपने जो भी Gmail ID में अपना pick डाल के रखा होगा वो आपको show करेगा friend आपको इस पे चले जाना है and then friend आपको नीचे में दिख रहा होगा setting option तो इस पे जाना है इसके बाद friend यहां से आपको general पे चले जाना है यहां पर आपको एक option दिख रहा होगा limit mobile data usage तो आपको इसे on कर देना है इसे on करने के बाद आप अपने YouTube में जो भी video play करोगे तो वो video full HD में play नहीं होगा मतलब कि उसका जो quality है वो थोड़ी सी down हो जाएगी जिससे friend आपका data काफी हद तक बच जाएगा so guys इस settings को on करके आप अपनी phone की data को काफी हद तक बचा सकते हो so guys बढ़ते हैं अपनी अगली settings की और so guys जो हमारी दूसरी settings है वो काफी जादा important settings होने वाली है so this settings को use करके आप अपनी phone की data को भी बचा सकते हो phone की battery को भी save करके रख सकते हो so guys आप जब भी अपने YouTube app को open करते हो so वहाँ पे जो भी video होता वो background में automatic play होने लगता friend जिसकी वज़े से आपका phone का data काफी use हो जाता और phone की battery भी use होने लगती है so guys अगर आप चाहते हो यह automatic video play ना हो तो इसके लिए friend आपको एक settings करना पड़ेगा तो इसके लिए friend आपको जाना और corner में तो आपको यहाँ पे click करना यहाँ से friend आपको setting में चले जाना and then friend यहाँ से general में चले जाना यहाँ पे friend आपको एक option मिलता muted playback in fits तो आपको इस पे click करना और यहाँ से friend आपको इसे off कर देना तो इसे off करने के बाद friend आप देख सकते हो जो automatic video play होता था वो अब नहीं हो रहा आप जो video play करोगे वही video play होगा जिससे की friend आपकी phone की data काफी हद तक बच जाएगी और इसी के साथ आता battery भी काफी हद तक बचा सकते हो आप तो काफी important settings है friend इस settings को आपको अपने phone में जरूर करना और साथी साथ अगर आपने अभी तक इस video को लाइक नहीं किया अपने YouTube आप में कोई भी video को full screen में play करते हो तो वो full screen में play नहीं होता जैसे कि आप देख सकते हो friend यहाँ पे side में आपको background में खाली screen देख रही होगी friend अगर आपको अपने phone में full screen video देखनी है तो उसके लिए friend आपको करना होगा एक setting तो इस settings को करने के लिए सबसे पहले आपको उपर लोगों में click करना तरह यहां से setting में चले जाना और फिर यहां से general पे चले जाना और यहां से friend आपको एक option मिलता जूम टू फिल स्क्रीन तो आपको इसे on कर देना तो इसे on करने के बाद friend आप जब भी कोई भीен वीदियोगों फुल स्क्रीन पे प्ले करोगे तो वह video अप खुद उससे словट के देख सकते हो जैसे के friend आप देख सकतो मैं इसे zoom करके गो सकता हूं तो आपके फोन में जो भी 18 प्लस वीडियो होती है वो सारी ब्लॉक हो जाएंगे तो गैस सम्टाइम्स होता ही है कि आपके फोन आपके अलावा आपके घर के बच्चे यूज़ करते हैं और सपोस वो अगर यूटूब में काटून देख रहे हो और सड़नली उन्हें कोई 18 प्लस कोई ऐसी वीडियो शो कर जाए चो की नहीं करनी चाहिए थी तो फ्रेंड उसके लिए आपको करना पड़ेगा एक सेटिंग तो अगें आपको जाना उपर में यहां पर राइट कॉर्णर पर तो आपको यहां पर जाने के बाद फ्रेंड आपको नीचे पर सेटिंग पर चले जाना है और यहां पर फ्रेंड आपको यहां से जेनरल पर चले जाना है यहाँ पे फ्रेंड आप नीचे करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे restricted mode दिया गया तो अगर आप इसे on करते हो तो इसके बाद फ्रेंड आपके फोन में जो भी 18 प्लस वीडियो होंगी वो सारी की साहतारी ब्लॉक हो जाएंगी वैसा कुछ content आपके YouTube आप में इसे on करने क आपको यह सारी hidden settings अच्छी लोगी होगी आपको कौन सी settings सबसे ज्यादा पसंद आई नीचे comment करके जरूर बताएं इसी के साथ साथ फेंड इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share जरूर करें और गाइस अगर आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हो तो आप हमारी चैनल क सबस्क्राइब भी जरूर करें and make sure सबस्क्राइब करने के बाद बगल में उस notification bell को भी प्रेस करके all पर जरूर सेट कर दें जिससे कि आपको हमारी हर एक notification regularly मिलती रहे तो गैस मैं मिलता है आपको अगली वीडियो में till then goodbye and take care